Hello friend, welcome back to my channel Madhulika UP RBL. मैं हूँ मधुलिका फ्रेंड, आप लोग कैसे? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और अपने अपने लाइफ में मस्त होंगे। तो फ्रेंड, इस टाइम पे हो रहे हैं सुबह के सुबह के बज रहे होंगे नौ और मेरा हो रहा है झाड़ू मैं लगा रही हूँ और मेरी तबीयत भी सही नहीं है फ्रेंड, क्योंकि उस दिन मैंने संगम नहा लिया ज़्यादा और ज़्यादा क्या पानी में ज़्यादा टाइम तक थे तो मेरी तबीयत नहीं सही और मेरा मन भी नहीं था काम करने का। और आज है एकादशी तो एकादशी का व्रत मेरी मम्मी रखती है और आज मेरे यहाँ चावल नहीं बने और ना ही कल शाम को चावल नहीं बने थे। तो आज मैं खाने में बनाई थी पूड़ी और सब्ज़ी नाश्ते में, तो वही खाना भी है उसी का। और यहाँ पे मैं झाड़ू लगा रही हूँ। और अच्छा, यहाँ का कूड़ा ये बाहर ही कर दूँगी और बाकी <coughs> अंदर का निकाल लूँगी। तो गाइस, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel, बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें, जैसे मैं कोई नया वीडियो डालूँ उसका लिंक आप तक ज़रूर पहुँचे। तो यहाँ पे झाड़ू मेरी लग गई है और उसके बाद फिर मैं आ गई हूँ फ्रिज को साफ़ करने, क्योंकि काफ़ी दिनों से फ्रिज भी गंदी थी, उसको मैंने साफ़ नहीं किया। तो मैं कॉटन के कपड़े से लेके इसको, मतलब ये कपड़े फ्रिज में ही, जैसे फ्रिज है गैस है, ऐसे साफ़ करते हैं, बल्कि ये पोछा नहीं है, क्योंकि जब पिछली बार मैंने बनाया था तो उसमें ये था कि पोछे वाले कपड़े से फ्रिज साफ़ करो, तो पोछा नहीं है। तो यहाँ पे डबल स्टोर की ये फ्रिज है और ये सबसे पहले ऊपर जहाँ फ्रीज़र होता वहाँ पे मैं साफ़ कर रही हूँ। और इधर मैंने टोप पे रख दिया था पानी भर के और उसमें मैंने जमा के रखी है बर्फ़। और ये देखो बॉटल सारी लगी हुई हैं और बेटे बेटी यहाँ पे टीवी देख रहे हैं, कार्टून वगैरह। और इसी जगह मुझे प्यास भी लग गई थी तो मैंने पानी भी पी लिया है। और फिर उसके बाद कैमरे को थोड़ा सा नीचे कर रहे थे। और गाइस प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करें, आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और यहाँ पे बॉटल भी निकाल के मतलब अच्छे अच्छे से साफ़ करके रखें, क्योंकि बॉटल की फिर फ्रिज में अगर बराबर साफ़ नहीं करोगे तो बॉटल जैसे हम रखते हैं तो उसकी हो जा निशान पड़ जाते हैं। तो वैसे ही वैसे मेरा फ्रिज बहुत गंदा नहीं है, क्योंकि मैं आए दिन दूसरे तीसरे दिन इसको सूती कपड़े से पोंछते रहते हैं, तो जो धूल मिट्टी जो भी रहती है वो साफ़ हो जाती है। और तो देखो यहाँ पे अब ऊपर वाला तो मैंने साफ़ कर दिया था, अब नीचे वाले हैं और इसको भी मैं कैमरे को थोड़ा सा नीचे करने लगी हूँ, क्योंकि इसमें था कुछ सामान। अच्छा, इसमें नींबू हैं, टमाटर हैं रखे हुए हैं, क्योंकि इसमें छोटे-छोटे ऐसे कटोरी टाइप की बनी हुई है तो उसमें जैसे मैं टमाटर लगा देती हूँ, नींबू लगा देती हूँ। और नींबू तो बहुत ही महँगा है इस टाइम पे, आप लोग जान ही रहे हो नींबू कितना महँगा है। तो नींबू ज़्यादा यूज़ नहीं करते, उसको बचा बचा के ही यूज़ करते हैं। तो अब देख लीजिए आप लोगों के सामने ही है। तो इस तरह और जैसे कि अच्छा मैं खाने वाला आज वीडियो क्यों नहीं, जैसे मैंने बताया एकादशी तो एकादशी के व्रत की वजह से ही चावल वगैरह कुछ बनना नहीं था। तो आज सिर्फ़ और सिर्फ़ पूड़ी और सब्ज़ी ही बनी है नाश्ते में, वही अभी दोपहर का खाना अब नहीं बनेगा क्योंकि दोपहर में जब भी बनाओ दाल चावल ही बनाते थे तो दाल चावल तो बनना नहीं है। जब चावल बनना नहीं है तो फिर दाल नहीं अच्छी नहीं लगती, हमें तो नहीं अच्छी लगती, ना कि मेरे बच्चों को भी नहीं अच्छी लगती। तो यहाँ पे अच्छे से मैं गैस को साफ़ कर रही थी। वो सॉरी फ्रिज को साफ़ कर रही थी और उस साइड में मेरे बेटा, बेटी और मेरी मम्मी हैं और आज मेरी मम्मी चली गई हैं, यानी कि अपने घर गई हैं। बल्कि मैं बोल रही थी, मम्मी मत जाओ, मेरे बच्चे भी बोल रहे थे क्योंकि ये मन नहीं भरता ना मम्मी से, मगर मम्मी ने माना ही नहीं, वो चली गई हैं। और यहाँ पे अब अंदर साइड का साफ़ कर रही थी, सॉरी गाइस, क्योंकि तबीयत ख़राब है। अब जैसे फ्रिज का पानी वगैरह पी लेते हैं, इसकी वजह से गला भी ख़राब हो जाता है। अच्छा गर्मियों में टेंसिल बहुत ज़्यादा होते हैं क्योंकि ठंडा गरम ठंडा गरम करके ऐसे हम लोग खाते पीते रहते हैं ना तो इसकी वजह से सर्दी हो जाती है। और ये देखो मैंने रख दिया था आटा कुछ, तो ये आटा इसको इस ऐसे बंद करके रख दिया, अब ये ख़राब भी नहीं होगा और इसको यूज़ भी कर लेंगे शाम को। और तो गाइस आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करना। और गाइस ये कुछ वीडियो अभी का है और फिर उसके बाद जो संगम गए थे घूमने के लिए तो वो क्लिप इसी में मैंने जोड़ दी है जो कि लास्ट में है, उसको भी आप लोग देखें। और उसमें छोटा-छोटा क्लिप ही बना पाए थे क्योंकि जैसे हम गए थे अच्छे बट घूमने के लिए तो अंदर बहुत सारे मंदिर थे, तो उनको घूम रहे थे मगर ज़्यादा अलाउ नहीं था, तो जो हो सका वही मैंने बनाया है क्योंकि वो लोग डांट रहे थे। तो तो गाइस देखो अब हम लोग पहुँच गए हैं अच्छे ब्रट मंदिर पहुँच रहे हैं उसके अंदर। और यहाँ पे यहाँ से एंट्री होती है। और ये देखो यहाँ पे शेष नाग है, मतलब थोड़ा थोड़ा करके मैंने बनाया, जैसे शंकर जी शेष नाग ऐसे करके, क्योंकि वो डांट रहे थे कि वीडियो बनाना अलाउ नहीं। अच्छा लिखा भी था साफ साफ। तो ये अच्छा बट के ये ऊपर यहाँ से हम लोग एंट्री करते हैं, यहीं से जाते हैं। और जो ये पेड़ है इसी को अच्छे बट करके है, ये नीचे है और नीचे मतलब गया, इसी को रखे हैं, कहते हैं राम भगवान यहीं पे आके रुके हुए थे और इसकी परिक्रमा भी की जाती है।
और मन्नत मांगते हैं। और यहाँ पे ये देखो, अब हम इनका नाम तो नहीं जानते कौन से हैं, मगर थोड़ा थोड़ा करके ऐसे ही क्लिप मैंने बनाई थी। तो गाइस अगर हो सके तो आप लोग भी आए संगम घूमने, तो अच्छा बट के अंदर भी जाएं, उसके अंदर भी घूमें, अच्छा लगता है, काफ़ी अच्छा लगता है। और मन को थोड़ा शांति भी मिलती है क्योंकि हमेशा सिर्फ काम ही काम रहता है। और ये मेरी माता जी हैं, ये मेरे <laughs> बच्चे हैं। और यहाँ से ये भी ये था, तो बिट्टू मेरी हर एक जगह ये, हाँ यही है अच्छे बेड। देखो इसकी जड़ भी यहाँ दिख रही, यहीं पे आके भगवान राम ने रुके थे। तो उसका थोड़ा थोड़ा सा करके क्लिप मैंने बना लिया अंदर का, क्योंकि हर एक जगह लिखा था कि कैमरे मतलब ना तो फ़ोटो खींच सकते हैं और ना ही वो कर, और ये पराग गुरु है तो इनका भी है। और ये यहाँ पे देखो मतलब देखने में और अंदर जैसे थोड़ा थोड़ा सा जैसे बना ऊपर से, ये जितने सब यहाँ से रोशनी जाती, क्योंकि अंदर मंदिर जो भी है अंडरग्राउंड में बना हुआ है तो रोशनी भी जानी चाहिए। और ये देखो ये ये यहाँ से है बिट्टू भी, बिट्टू बेटू सारे लोग मतलब छोटे छोटे मंदिर करके छोटा छोटा स्थान उनका बनाया गया, कहीं ये चीज़, कहीं ये चीज़, कहीं ये चीज़, उसी के अंदर। और काफ़ी अच्छा लगता है। और ये सरस्वती माता है, आप लोग भी आइएगा और आके दर्शन करें, बहुत ही अच्छा लगता है। तो गाइस आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करना, और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. अच्छा अब हम लोगों की एंट्री बाहर की हो गई, यानी अब बाहर निकलने की हो गई थी। तो ये देखो हम लोग अब बाहर निकल रहे थे, तो बाहर का मैंने वीडियो थोड़ा सा बनाया और बहुत ज़्यादा थकान भी आ गई थी। तो चलती हूँ गाइस, नेक्स्ट वीडियो में फिर कल मिलूँगी एक अच्छे से वीडियो के साथ। और आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करना, और प्लीज़ अगर चैनल में पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें, जैसे मैं कोई नया वीडियो डालूँ उसका लिंक आप तक ज़रूर पहुँचे। और गाइस प्लीज़ सपोर्ट करें, आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मुझे। और आजकल व्यू बहुत ही डाउन हो रहा है, और यहाँ पे फ़ोटो खींचने के लिए साफ साफ मना था कि फ़ोटो खींचना मना है, मगर मैंने चुपके से थोड़ा सा बना लिया था। और फिर उसके बाद ये लेटे हुए हनुमान जी हैं, यहाँ भी हम लोग गए, यहाँ भी मैंने थोड़ा सा बनाया। अच्छा ये पूरे लेटे हुए हैं और यहाँ पे ये थोड़ा सा पिच थी। और फिर इसके बाद हनुमान जी के जब बाहर निकलते हैं तो ये हमने बना लिया था, और फिर उसके बाद ये बाहर आ गए। तो आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ गाइस कमेंट करना।
और प्लीज़ वीडियो को देखा करो। आजकल मम्मी थी, इसके वजह से मैं किसी की वीडियो में भी नहीं जा पाई, मगर अब पूरी कोशिश करूँगी सबकी वीडियो में जाने के लिए बराबर, और सबके वीडियो में जाऊँगी और कमेंट भी छोड़ूँगी, वीडियो को वॉच भी करूँगी, क्योंकि हम हम लोगों को एक दूसरे का साथ लेकर ही चलना चाहिए। तो चलती हूँ गाइस, नेक्स्ट वीडियो में फिर कल मिलूँगी एक अच्छे से वीडियो के साथ। तो प्लीज़ गाइस आपको क्या करना है, वीडियो को देखना है, लाइक करना, शेयर, सब्सक्राइब करना है। और यहाँ पे देखो प्रसाद है, प्रसाद जैसे ये पंडित लोग मतलब जो पंडित टाइप के होते हैं वो खड़े रहते, उनको हम प्रसाद का डिब्बा देते, वो प्रसाद चढ़ाते हैं और फिर वो हमें वापस कर देते हैं। तो घूमने में बहुत ही अच्छा लगा और काफ़ी धूप भी हो गई थी और हम लोगों ने बहुत मस्ती की। और देखो यहाँ पे लिखा भी है अच्छबट मंदिर ऐसे करके। और हमारी बेटी और बेटा ने तो बहुत ही मस्ती की। तो चलती हूँ गाइस, नेक्स्ट वीडियो में भी कल मिलूँगी एक अच्छे से वीडियो के साथ। Okay bye, take care.